आज हम लोग बात करेंगे एक विशेष चीज पे। एग्जैक्टली आज से पांच वर्ष पहले आज ही के दिन अपने यहां demonetisation हुआ था। इंडिया में 500 और हजार के नोट बैन किए गए थे, पुराने नोट को रिमूव किया गया था। क्या इंप्लीकेशन हुआ और आज हम कहां पहुंचे हैं, इस पे हम लोग डिटेल डिस्कशन करेंगे। वीडियो को आगे देखने से पहले काइंडली सब्सक्राइब करें। अगर आपने सब्सक्राइब किया हुआ है तो thank you very much. Bell icon भी जरूर दबाएं ताकि तमाम नोटिफिकेशन हर वीक में जो तीन चार वीडियो डाली जाती है नई, उसके बारे में आपको जानकारी मिल सके। Thank you very much. नमस्कार, आज वीकली फंडा में आप लोगों से बात करूंगा पांच वर्ष पूर्व हुए अपने यहां demonetisation का। अब याद हो 8 नवंबर 2016 को जब प्राइम मिनिस्टर मोदी ने अनाउंस किया था कि 500 और 1000 के नोट चलने बंद हो गए थे 8 नवंबर 2016 के मिडनाइट से। तो पांच साल उसके बीत गए हैं और आज पांच साल के बाद एक्चुअल स्थिति क्या है, हमारे यहां करेंसी इन सर्कुलेशन उस वक्त कितना था और आज कितना है, इन तमाम बातों पे आज हम लोग डिस्कस करेंगे। बड़ी अचरज भरी दिखती है, मगर यह सत्य है कि जिस वक्त demonetisation हुआ था और 500 हजार के पुराने नोटों को बैंक में जमा करने को कहा गया था, उस वक्त हमारे देश की टोटल जो करेंसी इन सर्कुलेशन थी वो थी 17.97 लाख करोड़, सत्रह लाख संतानवे, सत्रह पॉइंट नाइन्टी सेवन लाख करोड़, और उसमें से तकरीबन 15.41 लाख करोड़, 15.41 लाख करोड़ जो था वो सिर्फ 500 और हजार के नोट थे और जिसे बैन किया गया था और कहा गया था कि अब वो लीगल टेंडर नहीं रहेंगे। और उसके बाद अफरा तफरी का माहौल शुरू हुआ था और वो सारे पुराने पैसे को बैंक में जमा करने पड़े थे। उसमें से तकरीबन 15.31 लाख करोड़ बैंक में डिपॉजिट हो पाया कुल मिला के, और बाकी के नहीं हुआ था। 15.31 का रिप्लेसमेंट आया, मगर आज का जब हम लोग कैलकुलेशन देखते हैं, करेंसी इन सर्कुलेशन देखते हैं, तो वो 29.45 लाख करोड़ है। यानी अगर हम लोग देखें तो कहां 17.97 लाख करोड़ का करेंसी इन सर्कुलेशन था 2016 में, मगर आज है 29.45 लाख करोड़। अगर हम लोग प्योरली, क्योंकि ये एब्सोल्यूट नंबर है, मगर प्योरली जब हम लोग जीडीपी, नॉमिनल जीडीपी से कंपेयर करते हैं तो उस वक्त भी तकरीबन 11.7% of nominal GDP currency in circulation था, मगर आज के डेट में ये बढ़ के 13.2% है। ये 29 अक्टूबर का डेटा पे मैं लोग हम लोग बात करें तो ये 13.2 है। यानी कि करेंसी इन सर्कुलेशन अगर हम लोग 2016 के कंपैरिजन में देखते हैं तो निश्चित रूप से एब्सोल्यूट टर्म में तो बढ़ा ही बढ़ा है, इवन नॉमिनल जीडीपी के रेशियो परसेंटेज के हिसाब से भी बढ़ा है।
मगर इसके पीछे एक लॉजिक दी जाती है कि कोरोना काल, चूंकि पिछले दो वर्षों से जिस महामारी से पूरी की पूरी दुनिया और खास के हमारा देश गुजर रहा, तो लोगों में एक टेंडेंसी है कि करेंसी को होल्ड करने का, बैंकों से निकाल के अपने पास रखने का, क्योंकि लास्ट ईयर का हम लोग डेटा देखते हैं इसी टाइम का, तो 13.8 percent of nominal GDP currency की होल्ड सीआईसी थी, यानी करेंसी इन सर्कुलेशन था, जो कि निश्चित रूप से घटा है। इसके और बहुत सारे इंप्लीकेशंस हो सकते हैं, मगर प्योरली अगर देखें तो करेंसी इन सर्कुलेशन घटा नहीं है। ऑफकोर्स गवर्नमेंट के जो डेटा हैं, जो दावे हैं कि demonetisation का क्या-क्या फायदा हुआ, क्योंकि अपोजिशन हमेशा ये कहते आ रहा है, दो सेगमेंट है, एक सेगमेंट कहता है कि ये इकोनॉमी के लिए बहुत अच्छा हुआ, फॉर्मलाइजेशन ऑफ इकोनॉमी हुआ, मगर दूसरा एक बड़ा सेगमेंट हमेशा ये कहता है कि इससे हमारी जो इकोनॉमी है उसको नुकसान हुआ और तकरीबन एक से डेढ़ परसेंट हमारी जीडीपी नुकसान में चली गई उस पर्टिकुलर ईयर, और उसके कारण कॉन्सिक्वेंसेस कई वर्षों तक रहा। एम्प्लॉयमेंट की भी काफ़ी सारी परेशानियां हुई, अफरा तफरी का माहौल जो था वो तो था ही, मगर गवर्नमेंट के डेटा पॉइंट इसको डिफरेंटली सामने लाते हैं, जिसमें इंपॉर्टेंटली अगर देखेंगे तो कहा जाता है कि demonetisation के कारण, और ये फैक्ट भी है कि टैक्स पेयर की संख्या बढ़ी है। अगर आप देखेंगे करंटली तो इस महामारी के बावजूद भी हमारे टैक्स कलेक्शन, चाहे वो कॉरपोरेट लेवल पे हो, चाहे वो इंडिविजुअल लेवल पे हो, चाहे वो जीएसटी लेवल पे हो, चाहे वो एक्साइज कस्टम लेवल पे हो, हर जगह हमारे टैक्स कलेक्शन इंप्रूव कर रहे हैं और ये एक अच्छी खबर है। तो निश्चित रूप से किसी भी अच्छे कदम और एक टफ कदम जब लिया गया तो उसकी क्रिटिसिज्म तो होगी ही होगी, मगर ये इवैल्यूएट करने की जरूरत है और ये आज ही सिर्फ नहीं किया जा सकता, आने वाले दिनों में इसे और इवैल्यूएट करनी पड़ेगी कि इस demonetisation के कितने फायदे हुए, किस तरह से फॉर्मलाइजेशन ऑफ इकोनॉमी की बात जो की जाती है कि पैरेलल इकोनॉमी कहा जाता था कि एक टाइम में इंडिया का 50-50% है, 50% फॉर्मल इकोनॉमी है, 50% पैरेलल इकोनॉमी है, जो निश्चित रूप से सारे इकोनॉमिक पॉइंटर्स जो इंडिकेट करते हैं कि वो घटे हैं और फॉर्मलाइजेशन ऑफ इकोनॉमी के तरफ हमारा देश बढ़ रहा है। मगर अगर करेंसी इन सर्कुलेशन इसी रफ्तार से बढ़ता रहे, अगर पेंडेमिक खत्म हो जाए उसके बावजूद भी इतनी हाई रहे, तो वो चिंता का विषय हो सकता है, जो आने वाले दिनों में हम लोग देखेंगे और एनालाइज करेंगे। तो मैं आज यही इंफॉर्मेशन देना चाह रहा था कि निश्चित रूप से करेंसी इन सर्कुलेशन जो demonetisation के टाइम था उससे अधिक है, दोनों ही एब्सोल्यूट टर्म में तो बहुत ही अधिक है, इवन परसेंटेज टर्म्स में भी उससे अधिक है जिस वक्त demonetisation किया गया था। आज भी जो बड़े करेंसी नोट हैं, चाहे वो 2000 के नोट हो, 500 के नोट हैं, वही मेजर पार्ट हमारे करेंसी इन सर्कुलेशन के हैं। ऑफकोर्स और रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने उसके बाद 200 के भी नोट निकाले, 100 की भी नई नोट्स आई, मगर मेजोरिटी पार्ट आज भी 2000 और 500, 500 का है। निश्चित रूप से गवर्नमेंट ने 2000 के नए करेंसी की प्रिंटिंग के लिए अभी कोई फिलहाल ऑर्डर नहीं किया है, मगर 500 की नोट तो काफ़ी अधिक मार्केट में अवेलेबल भी है और दिख भी रही है। तो निश्चित रूप से करेंसी इन सर्कुलेशन किस तरह से जाती है, किस दिशा में जाती है, क्योंकि डिजिटल इकोनॉमी पे बहुत जोर है, डिजिटल पेमेंट के सिस्टम्स काफ़ी इंप्रूव किए हैं, यूपीआई वगैरह निश्चित रूप से हमारे देश में हर हर महीने तकरीबन एक नया रिकॉर्ड छू रहा है। तो अब ये देखने की जरूरत होगी कि करेंसी सर्कुलेशन सचमुच में घटता है या नहीं घटता है, हमारा फॉर्मलाइजेशन ऑफ इकोनॉमी बढ़ता है या नहीं बढ़ता है, और निश्चित रूप से पैरेलल इकोनॉमी कितना कमजोर होता है। ये सारी चीजें इंडिकेट करेगी कि इकोनॉमी का प्रोग्रेस किस तरह से होता है। तो आज के वीकली फंडा में यही जानकारी आप लोग के साथ शेयर करना चाहता हूं कि आप सोचिएगा जरूर कि पांच साल पूर्व जो हुआ घटना हुआ था जिसमें सचमुच में लोग हिल गए थे, समझ में नहीं आ रहा था क्या करें, मगर उसका क्या बेनिफिट आपको खुद दिख रहा है और आपके इर्द गिर्द आपको दिख रहा है। इन इन चीज़ों पे आज इसलिए मैंने चर्चा की कि पाँच साल एक बहुत ही इंपॉर्टेंट डिसीजन का पाँच साल पाँच वर्ष हो चुके हैं आज, तो हम लोग फिर से एक बार उसको याद करें और आगे हमारे देश की इकोनॉमी बेहतर हो इसके लिए संकल्प भी लें। So thank you very much, नमस्कार।